प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय 21 पद। और बारह फाटक बारह मोतियों के थे, एक एक फाटक एक एक मोती का बना था, और नगर की सड़क स्वच्छ कांच के समान चोखे सोने की थी। इस संदेश में मैं आपको बताऊँगा कि आप तीसरी चाबी को कहाँ पर ढूंढ सकते हैं। ये यरूशलेम के फाटक में पाई जाती है। नई यरूशलेम के नगर की फाटक मोतियों से बनी है। मोती का कसूरा उस दर्द को सहता है और उसकी अंदरूनी परत को सरावित करता है मोती बनाने के लिए। इसी तरीके से परमेश्वर के संतानों को भी उस दर्द को सहना है जब तक कि वो परमेश्वर के स्वरूप को दोबारा से प्राप्त न कर ले। हमें दर्द होता है ये इसलिए नहीं कि हमारी परिस्थितियाँ मुश्किल हैं, क्योंकि हमारे हृदय में बुराई है, इसलिए हमारी बुराई वो हमें मुश्किलों को देती है। इसलिए अगर हम वास्तव में सत्य को जानते हैं तो फिर हम अपने हृदय में उस आत्मिक मोती को बनाएँगे। हमारा इस पृथ्वी का जीवन यहाँ तक कि उस समय को भी मिलाकर जो आजमाइशों का समय है, अगर हम इसकी तुलना अनंत जीवन के साथ करें तो ये केवल कुछ ही पलों का है। इसलिए पिता परमेश्वर वो हमें उत्साहित करते हैं कि हम विश्वास के साथ उन परीक्षाओं को पार करें यहाँ तक कि वो मुश्किल होती है। इसीलिए यहाँ तक कि हमें परीक्षाओं में दर्द होता है, उस समय हमें महसूस करना चाहिए कि ये भी पिता परमेश्वर का ही प्रेम है। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और सभी GCNtv के श्रोताओं, मैं आपको नई यरूशलेम के बारे में बहुत लंबे समय से बता रहा हूँ और अभी तक हमने नई यरूशलेम के शहर पनाह के नींव के बारह पत्थरों के बारे में सुना कि किस तरीके से हम वहाँ से नई यरूशलेम की चाबी को प्राप्त कर सकते हैं। नई यरूशलेम में जाने की सबसे पहली चाबी वो नई यरूशलेम की शहर पनाह है जो कि यशब से बनी है, और यशब ये विश्वास के पांचवें स्तर को दिखाता है जिसके द्वारा आप पिता परमेश्वर को खुश करते हैं, और यही एक चाबी है। और दूसरी चाबी जो नींव की बारह पत्थरों में पाई जाती है अगर हम उन बारह आत्मिक हृदयों को मिलाएं तो फिर ये सिद्ध प्रेम बनता है और ये सिद्ध प्रेम यही नए यरूशलेम की दूसरी चाबी है। इस संदेश में मैं आपको तीसरी चाबी के बारे में बताऊंगा कि तीसरी चाबी कहाँ पाई जाती है। ये नए यरूशलेम के फाटकों में है और मैं आशा करता हूँ कि आप इन सभी संदेशों को अपने मन में रखें जो आपने सुने हैं और आप नए यरूशलेम की चाबी को प्राप्त करने पाएँ। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप उस अधिकार को प्राप्त करने पाएँ ताकि आप नए यरूशलेम के उन शहर के फाटकों को पार करके आप नए यरूशलेम में जाने पाएँ। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, नए यरूशलेम में बारह फाटके हैं। नए यरूशलेम में बारह फाटके हैं और जिसमें नए यरूशलेम की चाबी छिपी हुई है। वहाँ पर हर एक दिशा में तीन तीन फाटके हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण में, और वो एक दूसरे से दो हज़ार री या फिर आठ सौ किलोमीटर दूर हैं। प्रकाशित वाक्य इक्कीस अध्याय उसका पच्चीस पद हमें बताता है, और उसके फाटक दिन को कभी बंद ना होंगे और रात वहाँ ना होगी। यहाँ पर कभी ना बंद होंगी, इसका मतलब है कि वहाँ पर कभी उनमें ताला नहीं लगेगा। वो फाटकें बंद होंगी लेकिन उनमें ताला नहीं होगा। लेकिन जब कोई भी उसके सामने खड़ा होगा तो वे फाटकें अपने आप ही खुल जाएंगी। और प्रकाशित वाक्य इक्कीस अध्याय उसका बारह पद हमें बताता है, और उसकी शहरपनाह बड़ी ऊंची थी और उसके बारह फाटक और बारह फाटकों पर स्वर्गदूत थे और उन पर इजरायलियों के बारह गोत्रों के नाम लिखे थे। इसीलिए हर एक नए यरूशलेम की फाटक पर एक स्वर्गदूत है और वो स्वर्गदूत वो नए यरूशलेम के गेट के बाहर है। ये स्वर्गदूत ये एक मुख्य द्वारपाल की तरह है जिसे हम गेट कीपर भी कहते हैं, और ये फाटकों की रखवाली करते हैं रात और दिन, ताकि कोई भी अजनबी व्यक्ति उसके अंदर ना जाने पाए। विशेष तौर से किसी युद्ध के समय किसी गेट की या फिर किसी फाटक की रखवाली करना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब एक बार दरवाज़ा खुल जाता है तो उस देश को जीतना बहुत आसान होता है। लेकिन स्वर्ग में वहाँ पर कोई भी विरोधी सेनाएं नहीं होंगी और नई यरूशलेम की फाटक वो हमेशा खुली रहेंगी। इसीलिए क्या कारण है कि वहाँ पर फाटकों की रखवाली करने के लिए स्वर्गदूत हैं? इसके तीन कारण हैं। सबसे पहला, ये उनके विजय अधिकार और उनके आदर को दर्शाता है। यहाँ तक कि इस पृथ्वी पर जो महत्वपूर्ण राजनीतिक लोग होते हैं या फिर किसी व्यवसाय के लोग होते हैं तो उनके व्यक्तिगत सिक्योरिटी गार्ड होते हैं और यहाँ तक कि उनके घरों में भी सिक्योरिटी गार्ड होते हैं और उन सिक्योरिटी गार्ड या सुरक्षा कर्मियों के द्वारा ये उनके अधिकार और उनके सम्मान को दर्शाता है। और नई यरूशलेम में वो स्वर्गदूत जो फाटकों की देखरेख करते हैं वो भी ऐसे ही हैं, और केवल उन स्वर्गदूतों को देखने के द्वारा जो उन फाटकों की रखवाली करते हैं तो फिर हम देख सकते हैं कि ये स्थान नया यरूशलेम ये कितना ज़्यादा महिमामयी है। नई यरूशलेम के शहर में परमेश्वर का सिंहासन है और इसके अलावा ये वो स्थान है जहाँ पर मनुष्य जाति के इतिहास में सबसे महान विश्वास वाले व्यक्ति वो हमेशा के लिए वहाँ रहेंगे। इस तथ्य को देखते हुए यहाँ तक कि इन फाटकों का ध्यान रखने वाले स्वर्गदूतों में भी बहुत सम्मान और अधिकार है। इसीलिए सिर्फ स्वर्गदूतों को शहर के फाटकों पर पहरा देते हुए देखते हुए हम नए यरूशलेम के महान सम्मान को महसूस कर सकते हैं। दूसरा, फाटकों की देखरेख करना ये स्वर्गदूतों का एक कार्य है। इब्रानियों एक अध्याय उसका चौदह पद हमें बताता है, क्या वे सब सेवा टहल करने वाली आत्माएं नहीं जो उद्धार पाने वालों के लिए सेवा करने को भेजी जाती है? इसीलिए वो परमेश्वर के द्वारा दी जाती हैं आपकी सेवा करने के लिए। वो आपकी सेवा करते हैं, लेकिन जो विश्वासी नहीं है वो उनकी सेवा नहीं करते। परमेश्वर ने स्वर्गदूतों को उन विश्वासी संतानों की देखरेख करने के लिए दिए हैं जिनका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ है। सबसे मूलभूत कारण कि क्यों परमेश्वर ने स्वर्गदूतों को बनाया, ये उनके लिए है कि वो परमेश्वर की संतानों की मदद करें। परमेश्वर ने प्रत्येक व्यक्ति को एक स्वर्गदूत दिया है और ये स्वर्गदूत ये उस व्यक्ति की हर एक बातों का, जो भी वो कुछ अपने मुंह से बोलता है और अपने कार्यों को और उनके हृदय को, वो सब कुछ रिकॉर्ड करता है। और ये उसका कार्य है कि वो सभी चीज़ों को रिकॉर्ड करे और फिर परमेश्वर उसी के अनुसार सभी को न्याय के अनुसार प्रतिफलों को देंगे। लेकिन परमेश्वर की संतानों के लिए जो परमेश्वर में विश्वास करते हैं, परमेश्वर उन्हें एक और स्वर्गदूत देते हैं। इसीलिए जब हर एक स्वर्गदूत वो हर एक व्यक्ति के लिए निर्धारित किया गया है ताकि वो हर एक बातों को रिकॉर्ड करे जो भी कुछ वो व्यक्ति करता है। ये स्वर्गदूत ये हर एक व्यक्ति के शब्दों, उनके कार्यों और उनके हृदय को लिखते हैं। इसीलिए इसी रिकॉर्ड के अनुसार अंतिम दिन में न्याय होगा। और कुछ ऐसे स्वर्गदूत हैं जो इस पृथ्वी पर भेजे गए हैं। इसीलिए अविश्वासी लोगों के पास इस तरीके के स्वर्गदूत नहीं होते। हम उन्हें सेवा टहल करने वाले स्वर्गदूत कहते हैं। परमेश्वर ने उन स्वर्गदूतों को बनाया ताकि वो परमेश्वर की संतानों को हर एक प्रकार की आपदाओं और हर एक प्रकार की बीमारियों से बचाए। निश्चित तौर से स्वर्गदूत वो परमेश्वर की संतानों को तभी बचा सकते हैं और तभी उनको सुरक्षा देते हैं जब वो ज्योति में चलते हैं। व्यवस्था के अनुसार यहाँ तक कि स्वर्गदूत वो उन्हें सुरक्षा नहीं दे सकते अगर वो अंधकार में चलते हैं। अगर आप पाप करते हैं, आप अंधकार में रहते हैं, तो फिर परमेश्वर आपको अनदेखा करेंगे और फिर आपकी सेवा टहल करने वाले स्वर्गदूत वो भी आपको अनदेखा करेंगे। और जिनकी आत्मिक आंखें खुली हैं वो देख सकते हैं कि आपके स्वर्गदूत वो आपसे कितना ज़्यादा दूर खड़े हैं। जब आप पाप करते हैं तो वो आपसे दूर हो जाते हैं और वो आपसे कहते हैं, कृपया करके मालिक आप पाप ना करें। वो स्वर्गदूत आपसे कहते हैं कि मालिक आप पाप ना करें, लेकिन आप उनकी आवाज़ नहीं सुनते।
लेकिन जो आत्मा में आते हैं वो उनकी आवाज़ को सुन सकते हैं। यहाँ तक कि अगर वो उनकी आवाज़ को ना सुने तो भी वो अपने हृदय में महसूस करते हैं, ओ, मैं तो सत्य का उल्लंघन करने वाला था, मैं परमेश्वर के वचनों के अनुसार नहीं जिया। इस तरीके से पवित्र आत्मा हस्तक्षेप करता है और ये स्वर्गदूत की भी आवाज़ हो सकती है। यहाँ तक कि आप इसे ना सुने तो भी आपके हृदय में ये महसूस होगा। यहाँ तक कि आपको सलाह मिली है, अगर आप तब भी पाप करते हैं तो फिर स्वर्गदूत आपसे दूर खड़े होंगे और वो आपको अनदेखा करेंगे। और फिर उसके बाद शैतान वो आपके हृदय को थामे रहता है और वो आपके मन में इच्छाएं देता है कि आप असत्य के कार्यों को करें। स्वर्गदूत यहाँ तक कि इस पृथ्वी पर भी कार्य कर रहे हैं और उनके बहुत से कार्य वो स्वर्ग के राज्य में भी हैं। स्वर्गदूतों का संसार भी वो बहुत अच्छे से संगठित है और हर कोई वो अपने कार्यों को बहुत अच्छे से करता है। उनमें से एक कार्य है नए यरूशलेम के फाटकों की देखरेख करना। निश्चित तौर से अंधकार की आत्मा वो स्वर्ग के राज्य में नहीं आ सकती और विशेष तौर से नए यरूशलेम में वो तो पहले से ही अथाह कुंड में होंगी। यहाँ तक कि स्वर्गदूत वो फाटकों की सुरक्षा ना करें तो भी वहाँ पर कुछ नहीं होगा। लेकिन क्या कारण है कि स्वर्गदूत वो फाटक के बाहर खड़े होंगे? स्वर्गदूत वो फाटकों की देखरेख करते हैं क्योंकि ये उनका कार्य है। परमेश्वर की संतानों की सेवा टहल करने वाले स्वर्गदूत के रूप में। ये कुछ ऐसा नहीं है कि उन पर ऐसा करने के लिए दबाव डाला जाता है, लेकिन ये कार्य ये स्वर्गदूतों को दिया गया है सभी आत्मिक क्षेत्रों को संगठित करने के लिए। और तीसरा कारण कि क्यों स्वर्गदूत वो नई यरूशलेम के फाटकों पर हैं, ये नई यरूशलेम के शहर के क्रम को दिखाने के लिए है। स्वर्ग का राज्य वो बहुत अच्छे से क्रमबद्ध है और उसमें कोई भी त्रुटि नहीं है, किसी दबाव के द्वारा या फिर किसी आज्ञा के द्वारा नहीं, लेकिन परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार वहाँ पर सब कुछ सहज रूप में होती है। प्रतिफल, पद और अधिकार वो सब कुछ पिता परमेश्वर के न्याय के अनुसार दिए गए हैं, जो उसके अनुसार दिया जाता है, जो कुछ भी हमने संसार में किया है, और सब कुछ इस तरीके से क्रमबद्ध है। और कोई भी अपने आप की शेखी नहीं मारेगा, अपने आप को ऊंचा नहीं करेगा। स्वर्ग में हर कोई परमेश्वर की संतान है और वो एक दूसरे से प्रेम करेंगे, एक दूसरे का आदर करेंगे, और ये बहुत ज़्यादा स्वाभाविक तौर से होगा उनके आत्मिक क्रमों के अनुसार। ये उन लोगों की तरह है जो बहुत अच्छे शिष्टाचार के होते हैं, वो बुजुर्गों का सम्मान करते हैं। स्वर्ग के राज्य में प्रेम और सम्मान उनके हृदय से आएगा उनके आत्मिक पदों के अनुसार। मैंने आपको बताया है कि आपके पास स्वर्गदूत है।
तो फिर उनके पदों के बारे में क्या है? अगर आप पास्टर, एल्डर या फिर आप मिशन लीडर हैं तो फिर क्या जो आपके स्वर्गदूत हैं उनका भी पद ऊंचा होगा? ऐसा नहीं है। आपके अलग-अलग पद हो सकते हैं और लोग आपके पदों के अनुसार आपकी बातों को माने, लेकिन स्वर्ग में ऐसा नहीं होता। अगर हम कहें कि जिस तरीके से कोई एक जवान पास्टर है और एक और कोई दूसरा पास्टर है और उनके भी स्वर्गदूत हैं जो उनके साथ हैं, लेकिन वो स्वर्गदूत जो दूसरे पास्टर की सेवा टहल कर रहा है वो उस जवान पास्टर के स्वर्गदूत के सामने झुकेगा अगर जवान पास्टर का पद ऊंचा है। आत्मिक संसार में इस तरीके से आत्मिक क्रम है, जितना ज़्यादा आपका पद ऊंचा होगा उतना ही ज़्यादा पिता परमेश्वर और प्रभु के सदृश होंगे और उतने ही ज़्यादा ऊंचे पद के स्वर्गदूत आपको दिए जाएंगे और वो आपकी सेवा टहल करेंगे। ये शारीरिक क्रमों से अलग है। आत्मिक पदों के अनुसार जो छोटा है वो अपने से बड़ों के सामने झुकेगा। इसीलिए स्वर्ग में हर एक क्षेत्र में सब कुछ सुचारू रूप से संचालित होता है। उदाहरण के लिए जब पिता परमेश्वर वो नई यरूशलेम में एक बड़ा भोज देंगे तब वो उन लोगों को भी आमंत्रित करेंगे जो दूसरे स्वर्ग के राज्यों में हैं। वो आत्मिक नियमों के अनुसार वहाँ आ सकते हैं। जो तीसरे स्वर्ग के राज्य में हैं वो सबसे पहले आएंगे, फिर दूसरे स्वर्ग के राज्य के लोग, फिर पहले स्वर्ग के राज्य के लोग और उसके बाद स्वर्गलोक के लोग। लेकिन ये कैसा होगा अगर तीसरे स्वर्ग के राज्य के लोग या जो निचले स्वर्ग के राज्य के लोग हैं, अगर वो कभी भी चाहें तो वो यरूशलेम में आ सके। वो जो तीसरे स्वर्ग के राज्य में जो लोग हैं और जो निचले स्वर्ग के राज्य में लोग हैं वो वहाँ पर अपनी इच्छा से नहीं आ सकते। अगर नए यरूशलेम के क्रम टूट जाए तो वहाँ की सुंदरता नहीं बनी रह सकती। नए यरूशलेम में सबसे बढ़कर खुशी, आनंद और सांत्वना होनी चाहिए। अगर कोई उन नियमों को तोड़ता है तो फिर ये चीज़ें वहाँ पर नहीं होंगी। इसीलिए उन सभी क्रमों को बनाए रखने के लिए हमें स्वर्गदूतों की ज़रूरत है ताकि वो वहाँ पर फाटकों की रखवाली करें। क्यों वहाँ पर बारह फाटके हैं? क्या एक ही फाटक काफ़ी नहीं थी? अगर आप नए यरूशलेम के आकार को देखेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि वहाँ पर एक ही फाटक वो काफ़ी नहीं है। निश्चित तौर से अगर वहाँ पर कोई भी फाटकों पर स्वर्गदूत ना हो तो फिर इसका मतलब ये नहीं जो तीसरे स्वर्ग के राज्य के लोग हैं या फिर निचले राज्यों में जो लोग हैं वो कभी भी यरूशलेम जा सकते हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो यरूशलेम की जो ज्योति है वो बिल्कुल अलग है। लेकिन अगर नए यरूशलेम के शहर के नगर के फाटकों पर जो स्वर्गदूत हैं तो उनके द्वारा हम देख सकते हैं कि पिता परमेश्वर ने सब कुछ बहुत अच्छे से बनाया है। अगर कोई भी आसानी से नए यरूशलेम में बिना किसी अनुमति के आता तो फिर हम देख सकते हैं कि वहाँ पर ज्योति की चमक बिल्कुल अलग है और वो वहाँ पर नहीं रह सकता।
जब कोई दूसरे स्वर्ग के राज्य से तीसरे स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करता है तो फिर एक स्वर्गदूत उसे एक विशेष पोशाक पहनाते हैं तीसरे स्वर्ग के राज्य में जाने के लिए, और केवल उसी पोशाक में वो अपने आप को उस ज्योति के अनुसार ढाल सकता है जो कि तीसरे स्वर्ग के राज्य में है। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, मैंने आपको बताया कि नई यरूशलेम की चाबी वो फाटक के अंदर छिपी हुई है। तो फिर इसका मतलब ये नहीं कि कोई असली चाबी वो किसी फाटक पर लटकी होगी। तो फिर मैंने ऐसा क्यों कहा कि वहाँ पर चाबी है और किस तरीके से हम उस चाबी को प्राप्त कर सकते हैं? प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय उसका 21 पद हमें बताता है, और बारह फाटक बारह मोतियों के थे, एक एक फाटक एक एक मोती का बना था, और नगर की सड़क स्वच्छ कांच के समान चोखे सोने की थी। और मैंने बताया कि हर एक फाटक पर एक एक मोती था, और जिस प्रकार से कहा गया है कि प्रत्येक फाटक एक मोती था और प्रत्येक फाटक एक पूरे मोती से बना है। नई यरूशलेम के शहर पनाह की लंबाई ज़्यादा होने के कारण उनके फाटकों की लंबाई भी ज़्यादा है और वो पूरे एक मोती से बनी हुई है। ऐसा नहीं है कि बहुत से मोतियों से एक फाटक बनी है, लेकिन एक पूरे एक मोती ने ही एक फाटक बनाई है। इस पृथ्वी पर इतना बड़ा मोती नहीं मिलता, लेकिन स्वर्ग में वहाँ पर है, और ये बहुत ज़्यादा सुंदर, इस पृथ्वी के मोती से भी बढ़कर सुंदर है। जब हम नई यरूशलेम की फाटक को पास से देखते हैं तो फिर ये एक मेहराब के आकार का है जो कि एक मोती से बनाया जाता है, और ये दो तरफ खुलता है, और इसका जो हैंडल है वो शुद्ध सोने से बना है और जो कि गहनों से जड़ा हुआ है। कुछ लोग वो इस तरीके से सोच सकते हैं कि अगर ये बारह फाटकें बहुत से अलग-अलग प्रकार के बहुमूल्य पत्थरों से बनी होती तो अच्छा होता, क्यों पिता परमेश्वर ने एक ही मोती से फाटकें बनाई? इस फाटक में भी इस मोती का एक आत्मिक अर्थ है। उन्होंने नई यरूशलेम की तीसरी चाबी को इस मोती के फाटक के अंदर रखा है। इसका मतलब है कि मोती के द्वारा पिता परमेश्वर हमें महसूस कराना चाहते हैं कि किस तरीके से हम नए यरूशलेम में जा सकते हैं। जो मोती होता है वो दूसरे मणि रत्नों से बहुत अलग तरीके से बनता है। सोना, चांदी और दूसरे बहुमूल्य मणि रत्न वो इस पृथ्वी से निकलते हैं, लेकिन जो मोती होता है वो जीवित प्राणियों से बनाया जाता है। इसके बारे में मैं आपको संक्षेप में बताता हूँ। ज़्यादातर मोती वो मोती वाले कस्तूरी से बने होते हैं। आमतौर पर इनमें उभार जैविक पदार्थों और परजीवियों के द्वारा आता है, और यहाँ तक कि प्राकृतिक चोट की वजह से भी कस्तूरी के ढांचे के त्वचा तंतु वो किसी दूसरे भाग में सरक जाते हैं।
जब कस्तूरी के छेद श्वास और भोजन के लिए खुल जाते हैं तो उस समय छोटे छोटे कण या फिर जीव उनमें प्रवेश कर जाते हैं, या फिर कभी कभार कुछ सूक्ष्म पदार्थ जिस तरीके से दाना या रेत भी कसूरे के अंदर चला जाता है, उस वक्त ऐसा होता है कि कसूरे को बहुत तीखा दर्द होता है, जैसे मानो कि उसकी त्वचा में कोई सुई चुभ रही हो। कसूरे की त्वचा बहुत नरम होती है, लेकिन बाहरी तत्व बहुत कठोर और नुकीला होता है और सचमुच इसकी त्वचा में चुभ जाता है। और अब कस्तूरा सबसे अंदर की परत को बाहर निकालता है, जिसे मोती की माँ भी कहा जाता है, जो उसमें पाए जाने वाले पदार्थ को ढक कर रखती है। और ये स्राव की प्रक्रिया ये बार बार दोहराई जाती है और इस प्रकार से मोती बनता है। आजकल के दिनों में मोती वो उत्पादन की अलग अलग विधियों के द्वारा बनाया जाता है और वो इसके आवरण में उत्तेजक डाल देते हैं जो कस्तूरी में धंस जाता है। जब कस्तूरा बाहरी तत्व को ढक देता है तो ये आवरण सबसे अंदर की परत होती है और जितनी मोटी यह परत होती है उतनी ही उज्जवल मोती की चमक होती है। जब हम मोती की सतह को देखते हैं तो जो उच्च विशेषता का मोती होता है तो उसकी चमक हमारे चेहरे पर आती है जिस तरीके से कि वो शीशा हो। तो फिर इसका अर्थ क्या है? मोती का कसूरा वो उस दर्द को सहता है और उसके बाद फिर एक मोती बनता है। इसी तरीके से परमेश्वर की संतानों को उन्हें भी उस दर्द को सहना है जब तक कि वो पिता परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को दोबारा से नहीं प्राप्त कर लेते। नए नियम में भविष्यद्वक्ता, प्रभु के चेले और प्रेरित पौलुस ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने ऐसी परीक्षाओं को, ऐसे सताओं को, ऐसी आजमाइशों को पार किया और उन्होंने जीत को प्राप्त किया। और ऐसा कोई भी नहीं था जो अपने आप से आत्मा और संपूर्ण आत्मा में आया हो। उन्होंने आजमाइशों को, सताओं को और परीक्षाओं को और उन सभी पीड़ाओं को और उस भयानक दर्द को उन्होंने पार किया। पहले मनुष्य आदम को परमेश्वर के स्वरूप में बनाया गया था और उसके पास दोष रहित और शुद्ध हृदय था, लेकिन जिस तरीके से पहले मनुष्य आदम ने अनाज्ञाकारिता के पाप को किया और फिर आदम के सभी वंशजों को ये पाप विरासत में मिला और फिर उन्होंने अपने आप से भी पाप किए और जिस तरीके से पाप इस संसार में आया और लोग पापों से ज़्यादा से ज़्यादा धबित होने लगे तो फिर उन्होंने परमेश्वर के स्वरूप को खो दिया। मनुष्यों के हृदय में बुराई और असत्य बोया गया और फिर वो हृदय अशुद्ध हो गए और जिनमें से अब गंदी बदबू आती है।
जब परमेश्वर ने अपने उस महान प्रेम को दिखाया ऐसे लोगों के लिए जो कि पाप में स्वभाव में और पाप में संसार में रह रहे हैं, उन्होंने अपने इकलौते पुत्र यीशु मसीह के द्वारा उद्धार के मार्ग को खोला और जो कोई भी यीशु मसीह पर विश्वास करेगा, वो अपने पापों को यीशु मसीह के लहू के द्वारा धो सकता है। न केवल बीते समय के पाप, लेकिन जब वो दोबारा से पाप करता है तो फिर पिता परमेश्वर उसे क्षमा करते हैं, अगर वो अपने सच्चे हृदय की गहराई से पश्चाताप करता है। कुछ लोग वो इस बात के बारे में गलत समझते हैं जब मैंने कहा कि पिता परमेश्वर माफ़ करते हैं। कृपया करके आप इसे ध्यान से सुने और आप इसे गलत ना समझें। वो जो शरीर के कार्य करते हैं, अगर वो अपने और परमेश्वर के बीच से पापों की दीवारों को दूर करना चाहते हैं तो फिर उन्हें अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करना है, अपने हृदय को पश्चाताप में डालना है आँसू के साथ और बहती हुई नाक के साथ। उन्हें अपने हृदय को पश्चाताप में डालना है, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा पिता परमेश्वर के सामने क्षमा महसूस करना है। ऐसा उनके हृदय की गहराई से होना चाहिए और उन्हें फिर अपने कामों से फिर जाना चाहिए, तब उनको क्षमा मिल सकती है। लेकिन अगर वो लगातार पाप करते हैं जिस तरीके से इब्रानियों में लिखा है, तो फिर उनको क्षमा नहीं मिल सकती। वो जानते हैं कि जो वो कर रहे हैं वो पाप है और ये मृत्यु के मार्ग में जाना है, लेकिन वो फिर भी बार-बार अपनी इच्छा से उन पापों को करते हैं। इब्रानियों छः अध्याय उसके दस पद में कहा गया है कि ऐसे लोगों को क्षमा नहीं मिल सकती और फिर परमेश्वर ऐसे लोगों को पश्चाताप की आत्मा नहीं देगा। फिर जब वो पश्चाताप नहीं कर सकते तो वो नहीं बचाए जा सकते। जब आप पाप करते हैं, शरीर के कार्यों को करते, तो आपको अपने हृदय को पश्चाताप में डालना है और अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करना है और अपने मार्गों से फिर जाना है। जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करेंगे तो पिता परमेश्वर आपको क्षमा कर सकते हैं। यहाँ पर दो मामले हैं, शरीर के कार्य कुछ ऐसे हैं जो हमें मृत्यु की ओर नहीं ले जाते। इसलिए ऐसी स्थिति में अगर आप अपने हृदय को पश्चाताप में डालते हैं और आप अपनी बहती हुई नाक के साथ और आँसू के साथ आप पश्चाताप करते हैं तो फिर आपको माफ़ी मिल सकती है। अगर आप केवल अपने होठों से पश्चाताप करें तो आपको माफ़ी नहीं मिल सकती। पिता परमेश्वर, मैं क्षमा चाहता हूँ, कृपया करके मुझे ताकत दीजिए और मेरी मदद कीजिए कि मैं दोबारा से ना करूँ। आपको इस तरीके से प्रार्थना करनी चाहिए। आपको अपनी प्रार्थनाओं में इस तरीके से नहीं कहना कि मैं इसे दोबारा नहीं करूँगा। अगर आप एक बार कहते हैं कि मैं इसे दोबारा नहीं करूँगा, अगर आप पिता परमेश्वर से वाचा बांधते हैं तो फिर आपको उसे मानना है और आपको ऐसी वाचाओं को नहीं बांधना जिसे आप नहीं मान सकते। इसीलिए आपको इस तरीके से प्रार्थना करनी है कि पिता परमेश्वर, आप मुझे ताकत और अनुग्रह दीजिए ताकि मैं इसे दोबारा से ना करूँ।
और शरीर के कार्य हैं और कुछ शरीर की अभिलाषाएँ हैं। शरीर के कार्य और शरीर की अभिलाषाएँ तब प्रकट होती हैं जब पापमय स्वभाव हमारे शरीर में होते हैं। परमेश्वर कहते हैं कि आप किसी से नफरत ना करें, किसी का न्याय और निंदा ना करें। अगर आप किसी भी व्यक्ति का न्याय और निंदा करते हैं तो इसका मतलब है कि आप अहंकारी बन गए और आप स्वयं में ही परमेश्वर बन गए हैं। परमेश्वर लोगों के हृदय को देखते हैं और परमेश्वर ही न्याय करेंगे। और केवल परमेश्वर ही है जिन्होंने हमें व्यवस्था दी है और जिसके अनुसार वो हमारा न्याय करेंगे। तो फिर कौन कैसे किसी दूसरे व्यक्ति का न्याय और निंदा कर सकता है? अगर आप किसी व्यक्ति का न्याय और निंदा करते हैं तो फिर इसका मतलब है कि आप अहंकारी बन गए हैं। आप परमेश्वर की तरह न्याय बन गए हैं। परमेश्वर ने कहा है कि आप अपने शत्रुओं से प्रेम करें, लेकिन आप अपने हृदय में उनसे नफरत करते हैं। इन शरीर के कार्यों को आपको दूर करना है और आपको अपने पापों के लिए पश्चाताप करना है। आपको इस तरीके से प्रार्थना करनी है कि पिता परमेश्वर, आप मुझे क्षमा कीजिए, आप मुझे ताकत दीजिए ताकि इन कार्यों को मैं दोबारा से ना करूँ। अगर आप इस तरीके से प्रार्थना करते हैं तो फिर क्या नफरत आपके हृदय से एक बार में ही चली जाएगी? ऐसा नहीं है कि एक बार में ही पश्चाताप करते ही आपके हृदय से नफरत चली जाएगी। आपके हृदय में तब भी नफरत रहती है और आप तब भी दूसरों का न्याय और निंदा करते हैं। तो फिर क्या आपको पश्चाताप करना है? हाँ, आपको पश्चाताप करना है। ये ऐसा मामला है कि अगर आप पश्चाताप करेंगे तो ही आपको क्षमा मिल सकती है, लेकिन आपको अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करना चाहिए, न केवल अपने होठों के द्वारा। ऐसे मामलों में आप पाप करते हैं पश्चाताप करने के बाद और फिर दोबारा से पश्चाताप करते हैं, तो फिर आपको केवल तभी क्षमा मिल सकती है जब आप अपने पूरे हृदय की गहराई से पश्चाताप करेंगे, आंसुओं के साथ और अपनी बहती हुई नाक के साथ। शरीर के कार्यों के बारे में क्या है? कुछ ऐसे शरीर के कार्य हैं जो आपको मृत्यु की ओर ले जाते हैं और कुछ ऐसे शरीर के कार्य हैं जो आपको मृत्यु की ओर नहीं ले जाते। शरीर के कार्य जिस तरीके से व्यभिचार, वो आपको मृत्यु की ओर ले जाता है, लेकिन कुछ कार्य जैसे कि चोरी करना, मैं ऐसी चीज़ों की चोरी की बात नहीं कर रहा जो परमेश्वर से संबंधित है, या फिर किसी को मार देना, वो आपको मृत्यु की ओर नहीं ले जाता। निश्चित तौर से अगर आप ये कार्य बार-बार करते हैं तो फिर ये ऐसे कार्य बन जाते हैं जो आपको मृत्यु की ओर ले जाते हैं। लेकिन अगर शुरुआत में ही आप पश्चाताप करें और अपने कार्यों से फिर जाएं और आप पश्चाताप करें और ऐसे व्यक्ति बन जाते हैं जो किसी से नफरत नहीं करते और गुस्सा नहीं करते और चोरी नहीं करते, और जब आप अपने कार्यों से फिर जाते हैं तो फिर आपको क्षमा मिल सकती है। इसीलिए कुछ शरीर के कार्य ऐसे होते हैं जो आपको मृत्यु की ओर ले जाते हैं और कुछ शरीर के कार्य ऐसे होते हैं जो आपको मृत्यु की ओर नहीं ले जाते।
शरीर के वो कार्य जो आपको मृत्यु की ओर नहीं ले जाते, तो फिर अगर उनमें आप पश्चाताप करें तो आपको क्षमा मिल सकती है। लेकिन अगर आप बार बार पश्चाताप करें, फिर पाप करें, फिर बार बार पश्चाताप करें, आप बार बार दोहराते रहते हैं कि आपको ऐसा करना है। क्या कारण है कि पिता परमेश्वर आपको माफ़ करते हैं? ताकि आप अपने हृदय से उन पापों को दूर कर सके और आपके हृदय से वो पाप दूर होने चाहिए और आपका बुराई का हृदय वो भलाई का हृदय बनना चाहिए। यहाँ तक कि आप पहले न्याय और निंदा करते थे, लेकिन अगर आप पश्चाताप करते हैं और आप अपने मन में रखते हैं कि आपको उन्हें दोबारा नहीं करना, तो फिर आप ऐसे जन बन जाएँगे जो दूसरों का न्याय और निंदा नहीं करते। फिर आप एक ऐसे व्यक्ति बन जाएँगे जो पहले नफरत करते थे, लेकिन अब आप उनसे प्रेम करते हैं। ये वो है जो पिता परमेश्वर हमसे चाहते हैं। इसीलिए पिता परमेश्वर कहते हैं कि हमें केवल तभी क्षमा मिल सकती है जब हम अपने पूरे हृदय की गहराई से पश्चाताप करते हैं। लेकिन बार बार पाप करना और फिर बार बार पश्चाताप करना ये केवल बच्चों के लिए है। कुछ लोग वो इस बात के बारे में गलत समझते हैं और वो सोचते हैं कि चाहे वो कभी भी पाप करने के बाद पश्चाताप करे तो उनको माफ़ी मिल सकती है। आपको ऐसा नहीं सोचना चाहिए क्योंकि पापों के कारण आजमाइशें भी आती हैं। अगर आप पाप करते हैं तो फिर कोई ना कोई आजमाइशें आपके ऊपर आएँगी। अगर कोई बड़ा पाप करते हैं तो फिर बड़ी आजमाइशें आपके ऊपर आएँगी। अगर आप छोटा पाप करते हैं तो फिर छोटी आजमाइशें आपके जीवन में आएँगी। आपको इन बातों को समझना है। अगर आप इन बातों को नहीं जानते तो फिर आप झूठ बोलेंगे और आप बोलेंगे कि मैं तो बार बार पश्चाताप करता हूँ। यहाँ तक कि अगर आप बच्चों को साफ करते हैं तो भी वो खेलते समय वो अपने आप को बार बार गंदा करते हैं। बार बार पाप करना, बार बार पश्चाताप करना, ये केवल आत्मिक तौर से बच्चे के समान है और ये बिल्कुल ऐसा है जो कि नए विश्वासी करते हैं, जो कि पहले और दूसरे विश्वास के स्तर पर होते हैं। अगर आप तीसरे विश्वास के स्तर पर हैं तो फिर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, वरना ये आपके लिए और ज़्यादा मुश्किल होगा। अगर आपने अभी तक शरीर के कार्यों को दूर नहीं किया, अगर आप अभी भी नफरत करते हैं और पाप करते हैं, यहाँ तक कि आप नफरत ना करने की कोशिश करते हैं। तीसरे विश्वास के स्तर में दो अंदरूनी स्तर हैं। जब आप एक बार विश्वास की चट्टान पर आते हैं तो फिर ऐसा नहीं होगा। आप जब एक बार विश्वास की चट्टान पर आ जाते हैं तो फिर आप शरीर के कार्यों को नहीं करेंगे। पश्चाताप करने के बाद ये पहले से ही आपके हृदय से मिट चुके होंगे। आप बार बार पापों को नहीं करेंगे और उन शरीर के कार्यों को जो आपके हृदय से पहले ही चले जाते हैं, जब आप तीसरे विश्वास के स्तर में आते हैं।
अगर आप शरीर के कार्यों को करते हैं तो फिर आप अभी भी दूसरे विश्वास के स्तर पर हैं और कोई मायने नहीं रखता कि आपके पास परमेश्वर के दास होने के नाते या फिर एल्डर होने के नाते आपके पास कौन सा पद है, लेकिन आत्मिक तौर से आप अभी भी दूसरे विश्वास के स्तर पर हैं, यहाँ तक कि आप परमेश्वर के दास हैं। इसीलिए आपको इसे अच्छे से समझना चाहिए। जब आप एक बार तीसरे विश्वास के स्तर में विश्वास की चट्टान पर खड़े हो जाते हैं तो फिर बहुत से शरीर के कार्य आपके पास नहीं होते और आप उन पापों को दोबारा से नहीं करते। अगर यहाँ तक कि आप करते हैं, अगर आप अपने मार्गों से फिरें और अपने पूरे हृदय से पश्चाताप करें तो फिर आप उन पापों को दोबारा से नहीं करेंगे और ये वो स्तर है जिस पर आप हैं। लेकिन वो सच्ची संतान जिसे पिता परमेश्वर चाहते हैं, ये वो संतानें हैं जो कि पूरी तरीके से उन्नति करती हैं और जो कि प्रौढ़ हैं और जो ऐसी संतानें हैं जो एक बार साफ करने के बाद अपने आप को दोबारा से गंदा नहीं करती। ये परमेश्वर की संतानें ऐसी संतानें हैं जो एक बार विश्वास की चट्टान पर खड़े हो जाते हैं तो फिर वो डगमगाते नहीं, यहाँ तक कि वो आजमाइशों और सताओं का सामना करें। जब एक बार वो विश्वास के चट्टान पर होते हैं तो उनका विश्वास नहीं डगमगाता। अगर आप मिट्टी पर अपना घर बनाएंगे तो जब हवा आएगी या फिर बाढ़ आएगी तो फिर आपका घर बह जाएगा। यहाँ तक कि आप सोचते हैं कि आपके पास अच्छा विश्वास है। आप देख सकते हैं कि आपका विश्वास कैसा है जब आप आजमाइशों और सताओं का सामना करते हैं। आप सोचते हैं कि आपके पति का तो अच्छा विश्वास है, वो तो कलीसिया में जाता है और वो अपने कार्यों में भी विश्वास योग्य है। लेकिन जब परीक्षाएं और आजमाइशें आती हैं, अगर उस समय वो अपने विश्वास में नहीं गिरता, लेकिन वो आनंदित होता है और धन्यवाद देता है और वो विश्वास की चट्टान पर खड़ा है। लेकिन अगर वो अपने विश्वास में डगमगाता है तो फिर उसके पास शारीरिक विश्वास है और वो अपने विश्वास में भी गिर जाता है। अलग-अलग तरीके के इस तरीके से व्यक्ति होते हैं जब वो परीक्षाओं और आजमाइशों का सामना करते हैं। वो जो विश्वास की चट्टान पर खड़े हैं वो कभी भी मुश्किलें महसूस नहीं करेंगे, क्योंकि वो इस बात को जानते हैं कि वो इनको पार कर सकते हैं। जब वो इस तरीके से धर्मी मार्ग पर चलते हैं तो वो हर एक तरीके की आजमाइशों और परीक्षाओं को पार कर सकते हैं। लेकिन अगर वो विश्वास की चट्टान पर नहीं खड़े तो फिर जब वो आजमाइशों और परीक्षाओं में पड़ते हैं तो फिर वो अपने विश्वास में गिर जाएंगे। परमेश्वर के लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। प्रभु ने हमसे कहा है कि हम पिता परमेश्वर के धर्म और उनके राज्य के लिए प्रार्थना करें। प्रभु ने हमें बताया है कि पिता परमेश्वर वो सब कुछ जानते हैं। हम किसी भी बात की चिंता ना करें कि हम कल क्या खाएंगे, कल क्या पहनेंगे। हमारे पिता परमेश्वर वो सब बातों को जानते हैं। हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग चिंता करते हैं कि आने वाले महीने में क्या होगा, लेकिन जो लोग परमेश्वर के धर्म और उनके राज्य के लिए प्रार्थना करते हैं तो फिर उन्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन वो जो परमेश्वर की धार्मिकता के अनुसार नहीं जीते तो फिर उन्हें मेहनत करना है कि वो अपने आप को पवित्र करें और वो आत्मा में आए। वो परीक्षाओं को पार नहीं कर सकते, लेकिन वो अपने विश्वास में गिर जाएँगे। हो सकता है कि वो अपने विश्वास को, आनंद को और धन्यवाद को भी खो दें और आनंद और धन्यवाद उनसे मिट जाएँ, लेकिन जो आत्मा में आने वाले हैं वो इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि अब उनकी उन्नति हो चुकी है। मैं सोचता हूँ कि अब ऐसे बहुत से कम व्यक्ति हैं जो इस तरीके की महान परीक्षाओं और आजमाइशों से होकर गुजरे जिस तरीके से मैं गुजरा था। मैं बहुत सी अनगिनत आजमाइशों और परीक्षाओं से होकर गुजरा, लेकिन मैंने कभी भी अपना पसीना नहीं बहाया और मैंने कभी भी अपने आनंद और धन्यवाद को नहीं खोया। जब भी मेरे ऊपर कुछ भी आजमाइशें और परीक्षाएं आई तो उसके बाद बहुत सी महान आशीषें भी आई और परमेश्वर ने मुझे योग्य बनाया उन परीक्षाओं से पार निकलने के, और पिता परमेश्वर ने मुझे बहुत सी आशीषें दी। आपने देखा है कि जितनी भी ज़्यादा महान परीक्षाएँ होती हैं उतनी ही महान आशीषें भी आपको मिलती हैं। मैं शारीरिक चीज़ों की चिंता नहीं करता, लेकिन मैं आत्मिक चीज़ों की चिंता करता हूँ। परमेश्वर के राज्य के लिए, कलीसिया के लिए और इस कलीसिया के सदस्यों के लिए। जब वो पाप करते हैं तो फिर मेरे हृदय में बहुत सी पीड़ा होती है। जब लोग बीमार होते हैं तो फिर मेरे हृदय में दर्द होता है और फिर मैं उनके लिए शोक करता हूँ और मैं परमेश्वर से उनके लिए प्रार्थना करता हूँ। इस तरीके की शौक और पीड़ाएँ मेरे हृदय में है परमेश्वर की धार्मिकता और उनके राज्य के लिए। मैं शोक करता हूँ जब लोग पाप करते हैं या फिर जब वो सत्य से दूर होते हैं, लेकिन जिस भी चीज़ की मैं चिंता करता हूँ ये मेरे शरीर को कोई भी हानि नहीं पहुँचाता। लेकिन शारीरिक चिंताएँ वो आपके हृदय को हानि पहुंचाती हैं, वो आपकी आंतों को और वो आपकी हड्डियों को भी वो चोट पहुंचाती हैं। लेकिन आत्मिक चिंताएँ वो आपके शरीर को कोई भी हानि नहीं देती। इस तरीके से ऐसा इसलिए है क्योंकि पवित्र आत्मा की अग्नि और परमेश्वर की मूल ज्योति वो हमें सुरक्षा देती है। आत्मिक तौर से इसका मतलब है कि वो और ज़्यादा पाप नहीं करते, लेकिन वो पिता परमेश्वर को खुश करते हैं अपने सिद्ध विश्वास के द्वारा। और इस तरीके का सिद्ध विश्वास होने के लिए हमारे पास सबसे पहले सच्चा हृदय होना चाहिए, और हमारे पास सच्चा हृदय तब हो सकता है जब हम हर एक प्रकार की बुराइयों को अपने हृदय से दूर करते हैं और आप अपने हृदय को प्रेम और भलाई से भरते हैं। और जितना ज़्यादा प्रेम और भलाई हमारे पास होगी उतना ही ज़्यादा हम पिता परमेश्वर के उस खोए हुए स्वरूप में दोबारा से बन सकते हैं। पिता परमेश्वर वो हमें संशोधित करने के लिए आजमाइशें देते हैं ताकि हम प्रेम और भलाई को अपने हृदय में जोत सकें।
पिता परमेश्वर वो हमें योग्य बनाते हैं कि हम बहुत सी परिस्थितियों के द्वारा हम अपने पापों को ढूंढें और जब भी हम पापों और बुराइयों को अपने हृदय में ढूंढें तो फिर हमारे हृदय में पीड़ा होती है। ये बिल्कुल ऐसा है कि जब कोई नुकीली चीज़ जब वो मोती के कस्तूरी के अंदर जाती है तो फिर उसको बहुत ज़्यादा तीखा दर्द होता है। कि जब हम आजमाइशों से होकर जाते हैं अपने पापों और बुराइयों के कारण जो हमारे हृदय में है तो फिर हमें पीड़ा होती है। क्यों आपको चिंता करना है और क्यों आपके हृदय में चिंताएँ होती हैं? क्यों आप इन संसार की चीज़ों के लिए चिंता करते हैं? हमारे प्रभु ने हमसे कहा है कि हम किसी भी बात की चिंता ना करें। मत्ती छः अध्याय में हमारे प्रभु ने हमसे कहा है कि हम अपनी हर एक चीज़ों में हम पिता परमेश्वर पर निर्भर रहें। क्यों आपको चिंताएँ करनी है जब आप आजमाइशों और विपत्तियों का सामना करते हैं? आप क्यों चिंता करते हैं? क्यों आपका आनंद मिट जाता है और क्यों आपका धन्यवाद मिट जाता है? अगर आप सही मार्ग पर चलते हैं, अगर आप परमेश्वर के वचनों के अनुसार जीते हैं और आप ज्योति में रहते हैं तो फिर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर आपके जीवन में आशीषें आएँगी और पिता परमेश्वर वो आपको सांत्वना देंगे और जब आप उन चीज़ों को पार करेंगे तो फिर पिता परमेश्वर आपको आशीषें देंगे। और दानियल और उसके तीन मित्रों के साथ भी ऐसा ही हुआ। जब आप धार्मिकता के मार्ग पर नहीं चलते तो फिर आपको चीज़ों की चिंता करने की ज़रूरत होगी और आपका आनंद और धन्यवाद मिट जाएगा और आपके हृदय में पीड़ाएँ होंगी और बहुत सी चीज़ें वो आपके हृदय में होती हैं। आपको जानना चाहिए कि ऐसा तब होता है जब आपके हृदय के अंदर पाप और बुराइयाँ होती हैं। जब आप इस बात को पहचान जाते हैं तो फिर आप अपने पापों को ढूंढ सकते हैं और आप उन्हें दूर कर सकते हैं। अगर हम कहें कि अगर आपके व्यवसाय में कुछ समस्या हो रही है और आपको अपने व्यवसाय में धोखा मिलता है तो फिर आपको उस स्थिति में भी धन्यवाद देना चाहिए। इसका भी कुछ ना कुछ कारण है कि आपको धोखा मिला, तब आप ढूँढने पाएँगे कि जब दूसरे लोग आपको धोखा देते हैं तो फिर इसका कोई ना कोई कारण है कि आपको धोखा मिला है। अगर आप धार्मिकता के मार्ग पर चलते हैं और आप परमेश्वर के वचनों के अनुसार जीते हैं और आप ज्योति में चलते हैं तो फिर आपको कभी भी धोखा नहीं मिल सकता। आपको किसी भी पीड़ा में रहने की ज़रूरत नहीं होगी और आपको कोई धोखा नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर आपसे कोई कुछ मांगेगा तो आप देंगे, लेकिन अगर आपके पास लालच और स्वार्थीपन की इच्छाएँ हैं तो फिर आप बिना कुछ किए पैसों को पाना चाहते हैं, इसीलिए फिर आपको धोखा मिलता है। जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो फिर आपको धन्यवाद देना चाहिए। ओ, मेरे पास इस तरीके की बुराई थी, मेरे पास लालच और स्वार्थीपन की इच्छाएँ थीं, मेरे पास इच्छाएँ थी कि मैं कुछ पाना चाहता था जो कि मेरा नहीं था। जब आप इसे एक बार ढूंढते हैं तो फिर ये आपके लिए आशीषें हैं कि आप अपनी उन बुराइयों को दूर करें। अगर आप उन चीज़ों को नहीं ढूंढेंगे तो फिर किस तरीके से आप अपने और पिता परमेश्वर के बीच से उन पापों की दीवारों को दूर करेंगे और आप बेहतर स्वर्ग के राज्य में जाएँगे।
कोई मायने नहीं रखता कि कितने साल बीत गए हैं। अगर आप अपनी बुराइयों को नहीं ढूंढते तो फिर आप आत्मिक तौर से नहीं बढ़ सकते। अगर आप अपनी बुराइयों को ढूंढते हैं और उन्हें दूर करते हैं तो फिर आप पवित्र हो सकते हैं और आप आत्मा में आ सकते हैं। इसीलिए जब आप अपनी बुराइयों को ढूंढते हैं तो फिर आपको धन्यवाद देना चाहिए और आपको पिता परमेश्वर का आभारी होना चाहिए। यहाँ तक कि आपकी बहुत से पैसों की हानि हुई है, अगर उस समय आप अपनी बुराइयों को ढूंढ पाते हैं और उससे पिता परमेश्वर खुश होते हैं तो फिर आपको पिता परमेश्वर का आभारी होना चाहिए। अगर आप उन पापों और बुराइयों को अपने हृदय में नहीं ढूंढ पाते और अपने ही लाभ को ढूंढते हैं तो फिर आपके साथ क्या होगा? आप इसे स्वर्ग में नहीं लेकर जा सकते। जब आपके पास लालच होता है तो फिर आप परमेश्वर के राज्य की खोज नहीं कर सकते और फिर ये व्यर्थ ही होगा। और जब आपके हृदय में पीड़ा होगी, क्योंकि आपके हृदय में वो पाप और बुराइयां हैं, आपको इन बातों को पहचानना चाहिए। अगर आपके हृदय में कोई भी बुराई नहीं है तो फिर आपके हृदय में कोई भी संघर्ष नहीं होगा। आपके हृदय में संघर्ष होता है क्योंकि आपके हृदय में बहुत ज़्यादा बुराइयां हैं। अगर आपके हृदय में भलाई होगी तो फिर आपके हृदय में कोई संघर्ष नहीं होगा। आपके पास फिर प्रभु का हृदय होगा, आपके हृदय में प्रेम, सज्जनता होगी और फिर आपको किसी भी तरीके की पीड़ा को नहीं उठाना पड़ेगा। आप अपनी बुराइयों के कारण अपने ही हृदय में संघर्ष करते हैं और जब आप संघर्ष करते हैं तो फिर आप दूसरे लोगों का न्याय और निंदा करते हैं, आप दूसरों से नफरत करते हैं। ये सब आपकी बुराई के कारण है। अगर आप हर एक प्रकार की बुराइयों को दूर करते हैं तो फिर आपके हृदय में कोई संघर्ष नहीं होगा और आप और ज़्यादा जवान दिखेंगे। हमारे हृदय में पीड़ाएं होती हैं इसीलिए नहीं कि हमारी परिस्थितियां मुश्किल है या कोई हमें मुश्किल समय दे रहा है, ये हमारी अपनी ही बुराइयों के कारण होता है। अगर आप वास्तव में इस बात को पहचानते हैं तो फिर आप अपने हृदय में आत्मिक मोती बनाएंगे और आप पूरे जोश के साथ प्रार्थना करेंगे पापों और बुराइयों को दूर करने के लिए। फिर पिता परमेश्वर का अनुग्रह और ताकत आपके ऊपर आएगी और पवित्र आत्मा वो आपकी मदद करेगी और उसके परिणाम स्वरूप वो पाप और बुराई आप अपने हृदय से दूर कर सकते हैं और आपके पास फिर एक आत्मिक हृदय होगा। उदाहरण के लिए अगर हमने नफ़रत को दूर कर दिया है तो फिर हमारे हृदय में प्रेम बढ़ जाएगा। जिस हद तक आप नफ़रत को दूर करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके हृदय में प्रेम भर जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि मोती का कस्तूरा वो बुरी चीज़ों को अपने अंदर नहीं आने देता और वो उसकी परत को और ज़्यादा मोटी करता जाता है। इसी तरीके से जब हम आजमाइशों का सामना करते हैं और उन आजमाइशों को विश्वास के साथ पार करते हैं तो फिर हमारा हृदय भी वो और ज़्यादा मजबूत बनता है।
इसके अलावा जब हम पिता परमेश्वर के कार्यों को मेहनत और प्रेम के साथ परमेश्वर के राज्य के लिए और आत्मा के लिए, तो हमारे हृदय की परत भी और ज़्यादा मोटी बनेगी। पिता परमेश्वर वो सिद्ध हैं और वो हमसे चाहते हैं कि हम भी सिद्ध बने, इसलिए पिता परमेश्वर वो हमारे जीवन में आजमाइशों को आने देते हैं जब तक हमारे हृदय में सच्चा हृदय और सिद्ध विश्वास नहीं होता। माता पिता वो अपने बच्चों पर दबाव डालते हैं कि वो अच्छे से पढ़ाई करें और उन्हें बहुत सी जगह कुछ चीज़ें सीखने के लिए भेजते हैं। इसी तरीके से पिता परमेश्वर भी हमसे प्रेम करते हैं और वो हमें योग्य बनाते हैं कि हम पिता परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को दोबारा से प्राप्त करें। पिता परमेश्वर जानते हैं कि हमारे लिए दर्दनाक होगा, लेकिन पिता परमेश्वर इन्हें नहीं रोकते, क्योंकि पिता परमेश्वर जानते हैं कि इन परीक्षाओं को पार करने के बाद जो महिमा होगी वो और भी महान होगी। और पहला पतरस एक अध्याय उसका सात पद हमें बताता है, और यह इसीलिए है कि तुम्हारा परखा हुआ विश्वास जो आग से ताए हुए सोने से भी कहीं अधिक बहुमूल्य है, यीशु मसीह के प्रकट होने पर प्रशंसा और महिमा और आदर का कारण ठहरे। हमारा इस पृथ्वी का जीवन जो यहाँ तक कि अगर हम उन परीक्षाओं के समय को भी मिलाएं और अनंत जीवन से हम इसकी तुलना करें तो ये कुछ ही पलों का है। इसीलिए पिता परमेश्वर वो हमें उत्साहित करते हैं कि हम विश्वास के साथ उन परीक्षाओं को पार करें, यहाँ तक कि वो हमारे लिए मुश्किल हैं। इसलिए यहाँ तक कि कभी-कभार हमें दर्द होता है जब हम उन आजमाइशों से होकर गुजरते हैं, तो भी हमें महसूस करना चाहिए कि ये भी पिता परमेश्वर का प्रेम है। जब आजमाइशें मुश्किल होती हैं तो कुछ विश्वासी कहते हैं, पिता परमेश्वर कृपया करके इन आजमाइशों को मुझसे दूर कर दो, मैं इतने में ही संतुष्ट हो जाऊंगा अगर मैं स्वर्ग लोक या फिर केवल पहले स्वर्ग के राज्य में जाऊं। वो बीच में ही छोड़ देना चाहते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि नए यरूशलेम का उद्देश्य वो हमारे लिए मुश्किल है। लेकिन पिता परमेश्वर वो किसी को भी ऐसे ही बीच में नहीं छोड़ देते। वो लगातार हमारी अगुवाई करते हैं कि हम बेहतर स्वर्ग के राज्य में जाएं और यहाँ तक कि नए यरूशलेम में जाएं। हमें महसूस करना चाहिए कि विश्वास की आजमाइशें वो लगातार हमें दी जाती हैं पिता परमेश्वर के इस महान प्रेम के कारण। अगर हम संपूर्ण आत्मा में आएंगे तब हम महसूस करने पाएंगे कि पिता परमेश्वर का प्रेम कितना ज़्यादा गहरा है जो हमारी अगुवाई करते हैं, और फिर हम वास्तव में इन चीज़ों के लिए धन्यवादी होंगे। इसीलिए वो जो मोतियों के फाटक से होकर गुजरेंगे और जो नए यरूशलेम में जाएंगे वो लगातार धन्यवादी आंसुओं को बहाएंगे। अगले संदेश में मैं आपको बताऊंगा कि जब कोई भी मोतियों के फाटक से होकर गुजरेगा तो वो कितना ज़्यादा भावुक हो जाएगा।
और फिर हम अंत में नए यरूशलेम में प्रवेश करेंगे। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस संदेश में मैंने आपको मोतियों के द्वार के बारे में बताया, जहाँ पर नए यरूशलेम की तीसरी चाबी है। जिस तरीके से मोती का कसूरा वो मोती बनाता है, हम विश्वासियों को भी नए यरूशलेम में जाने के लिए आत्मिक मोती बनाना है। दूसरे शब्दों में हमें सच्चे हृदय और सिद्ध विश्वास को साधना है और हमें पिता परमेश्वर के स्वरूप को दोबारा से उन विश्वास की परीक्षाओं के द्वारा पाना है। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी इस तरीके के हृदय के साथ धन्यवाद देंगे और उस आत्मिक मोती को अपने हृदय में बनाएंगे और आप नए यरूशलेम में जाने पाए उस मोतियों के द्वार को पार करते हुए मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ।